हे गाइस, मैं Chirag एक और वीडियो के साथ Accounts with Chirag चैनल पर आपका वेलकम करता हूं, जहां आप कॉन्सेप्ट को रटते नहीं, कॉन्सेप्ट को समझते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का पार्ट कवर कर रहे हैं। मेरे अकॉर्डिंग ये तीन वीडियो में कवर हो जाएगा। अब देखिए, आपको बताया कि आपने चार हेड ऑफ इनकम कवर कर लिया, जैसे सैलरी, उसके बाद हाउस प्रॉपर्टी, उसके बाद पीजीबीपी और उसके बाद आपने capital gain का पार्ट कवर किया। तो आपको पता है कि उनसे related specific source of income क्या है, उसमें एग्जम्पशन क्या आती है, डिडक्शन क्या आती है, वो सारा पार्ट आपने उन हेड्स में कवर कर लिया। पर ये बोल रहा है कि इसके अलावा भी और सोर्स ऑफ इनकम होते हैं जो उन चार हेड में नहीं आ पाते हैं, तो वो किस में आएंगे, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में। पर याद रखना, जो वो सोर्स ऑफ इनकम है वो एग्जेम्प्टेड नहीं होने चाहिए, वो टैक्सेबल होने चाहिए, ठीक है। तब जाके वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आ जाएंगे, क्योंकि वो बाकी जो चा-, बाकी जो चार हेड है उसमें नहीं आ पा रहे हैं। तो यहाँ पे सिंपल सी लाइन है, क्या बोल रहा है, any source of income which do not specifically fall under any other four heads of income is to be taxed under head income from other source. इसलिए इनकम फ्रॉम अदर सोर्स को रेसिडरी हेड ऑफ इनकम कहा जाता है। तभी देखिए क्या बोल रहा है, income from other source is residuary head of income and brings within its scope all the taxable incomes which fall outside the scope of all other four heads of income. ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, स्पेसिफिक सोर्स ऑफ इनकम से रिलेटेड जो हेड्स है वो तो आपको पता ही है कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप है, सैलरी से रिलेटेड पार्ट आएगा, ठीक है, कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को जो भी अमाउंट दे रहा है सैलरी के फॉर्म में। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें आपने पढ़ी, जैसे एमपी एमएलए की सैलरी, वो किस में आएगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में आएगी। जैसे आपने पढ़ा कि इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, जैसे रेंट पे दिया तो आपको पता है कि वो इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में आएगा, लेकिन एक टेनेंट ने क्या कर दिया, उसको सबलेट कर दिया, तो इनकम फ्रॉम सबलेटिंग वो किस में आएगी, इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में। इस तरीके से हमें पता रहना चाहिए। तभी यहाँ पे बेसिस ऑफ चार्ज में क्या बोल रखा है, वही जो हमने ऊपर पढ़ा कि every income which are not taxable under any other head of income is taxable under head income from other source. ठीक है, such income should not be exempt from tax, इसका मतलब वो असेसी के हैंड में टैक्सेबल होनी चाहिए। सिंपल सा पार्ट। अब देखिए लोग इसमें क्या करते हैं, दस-दस मिनट आपको समझाते, समझा देते हैं शुरू में, तो वो टाइम वेस्टेज है। सिंपल सा पार्ट है, ज़्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। फिर देखिए relevance of method of accounting में क्या बोल रहा है, तो देखिए इसमें जनरली बोल रहा है कि आप अपने बिजनेस में कौन सा मेथड ऑफ अकाउंटिंग फॉलो कर रहे हो, कैश बेसिस या एक्रूअल बेसिस, यानी कैश सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग या मर्केंटाइल मेथड ऑफ अकाउंटिंग या मर्केंटाइल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग। तो जो भी आप फॉलो कर रहे हो, तो जब भी आपकी income income from other sources में टैक्सेबल होगी तो वो कैसे कंप्यूट होगी, उस मेथड के अकॉर्डिंग जो आप फॉलो कर रहे हो। तो ये बोल रहा है income chargeable under head income from other source has to be computed in accordance with method of accounting regularly employed by the assessee. Assessee क्या है, अपने बिजनेस में जो रेगुलरली लगा रहा था। Thus if assessee follows cash system of accounting, income shall be tax on cash basis. If assessee follows mercantile method of accounting, income shall be tax on accrual basis, यानी ड्यू बेसिस पे। लेकिन जो डीम्ड डिविडेंड है under section two subsection twenty two E is taxable on payment basis, ये किसके अकॉर्डिंग बता रखा है, अंडर सेक्शन एट। तो आप बोलोगे सर ये क्या है, तो इसका देखिए मैंने अलग से टॉपिक कवर कर रखा है पूरा, जिसमें ए से लेके ई पॉइंट आएंगे, टू सबसेक्शन ट्वेंटी टू के ए से लेके ई पॉइंट आएंगे, जो कि एक तरीके से क्या है, डिविडेंड तो नहीं होता, लेकिन Income tax के पॉइंट ऑफ व्यू से वो डीम्ड डिविडेंड माना जाता है। अब देखिए following income are generally taxable under head income from other source. ऐसे बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, जरूरी नहीं कि जो मैंने ये कवर किया इसमें ही पार्ट है, क्या पता कुछ मेरे से छूट भी जाए, लेकिन आप याद रखना कि मैंने अलग-अलग हेड में आपको बताए हुए हैं। जैसे देखो फॉरफिटेड मनी मैंने आपको बताया था कि आपने क्या करा, किसी पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट का जो भी एडवांस मनी आपको मिला था, कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हुआ तो आपने वो फॉरफिट कर दिया, तो वो किस में टैक्सेबल, अब इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में। ऐसे मैंने बीच बीच में आपको बताया, तो आपको जनरली ध्यान रहने चाहिए, क्योंकि एग्जाम में कुछ भी पॉइंट पूछ सकता है। चार पॉइंट पूछ लिए और बोल दिया कि इनमें से कौन सा इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्सेबल होगा, तो चार में से आपको पता है कि एक, या आपको चार ऑप्शन दे दिए उसमें से बोल दिया कि पहला ऑप्शन पहले कोड में बोल दिया ए बी सी, दूसरे में बोल दिया ए बी डी, तीसरे में बोल दिया बी डी। आप देखते हो आजकल इस तरीके से बहुत सारे आते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए कि पहला क्या बोल रहा है, डिविडेंड जो कि टैक्सेबल होता है, लेकिन इसको छोड़ के except dividend under section one fifteen O. देखिए इसका सिंपल सा मतलब ये है कि जिस पे कंपनी ने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दिया, जो कि around at the rate fifteen percent होता है, क्या होता है फिफ्टीन परसेंट, तो कंपनी ने जो डिविडेंड दे दिया और उस पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे दिया, तो उस केस में उसको छोड़ के बाकी सारा जो डिविडेंड है वो टैक्सेबल होगा। वैसे जनरली आपको पता है कि डोमेस्टिक कंपनी से जो डिविडेंड मिलता है वो एग्जेम्प्ट होता है, लेकिन वो दस लाख रुपए तक का डिविडेंड एग्जेम्प्ट होता है, उससे ऊपर जो भी एक्सेस डिविडेंड है वो दस परसेंट से टैक्सेबल होता है। अब आप बोलोगे ये सर कहाँ आएगा, तो मैं आपको हल्का सा बता देता हूँ कि ये मैं आपको one fifteen B B something कुछ था सेक्शन, क्योंकि ध्यान नहीं रहता, ये रहा देखिए section one fifteen B B D A, तो इसके अकॉर्डिंग कवर कराऊंगा तो आपको पता चल जाएगा कि डोमेस्टिक कंपनी से अगर आपको डिविडेंड मिलता है तो उस केस में कितना एग्जेम्प्ट होता है, और उसके बाद जो एक्सेस डिविडेंड है जो भी वो टैक्सेबल हो जाता है। इस तरीके से देखो छोटे-छोटे पॉइंट कवर करने पड़ते हैं। तो वापस आ जाते हैं अपने पॉइंट पे, तो हमें पता है कि डिविडेंड टैक्सेबल है, लेकिन इसको छोड़ के जिस पे जनरली कंपनी ने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे दिया है, क्योंकि अगर हम भी देंगे तो डबल टैक्स हो जाएगा, तो कंपनी ने दे ही दिया है तो हमें देने की जरूरत नहीं है, हमें यानी शेयर होल्डर को। फिर देखिए बोल रहा है casual and non recurring income, इसमें जनरली आ जाएगी। इनकम फ्रॉम अनडिस्क्लोज सोर्सेज का पार्ट आ जाएगा, ये जनरली मैंने आपको income from undisclose sources salary वाले पार्ट में कवर करा लिया था, ठीक है। Income from agricultural land outside India, ये भी आपको पता है। Remuneration received by M Ps M L As, ये मैंने आपको सैलरी वाले पार्ट में कवर कराया था। डायरेक्टर सिटिंग फीस, ये भी मैंने वहाँ बता दिया था आपको। ग्रेचुटी रिसीव्ड बाय डायरेक्टर, क्योंकि वो एम्प्लॉय के फॉर्म में अगर नहीं होगा तो याद रखना, अगर वो एम्प्लॉय के फॉर्म में ग्रेचुटी ले रहा है तो वो क्या होगा आपका सैलरी में टैक्सेबल हो जाएगा। Interest on income tax refund, income tax refund पे जो इंटरेस्ट आया। Winning from lotteries, puzzles, horse race, card game, यानी कैजुअल इनकम का पार्ट हो गया एक तरीके से। जैसे आपको पता है कि उन पे जनरली थर्टी परसेंट लगता है, तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्सेबल होता है। Rent from vacant piece of land, खाली लैंड है उनसे रिलेटेड रेंट मिला। Income from sub letting of house property, यानी जो टेनेंट है उसने क्या कर दिया, किराए पे दे दिया और उसको जो इनकम मिली है, तो income from sub letting of house property. Examination fees received by teacher from non employer, ठीक। फिर directors commission from bank for guarantee, guarantee देने के लिए डायरेक्टर्स, डायरेक्टर को जो कमीशन मिला, ठीक। Directors commission for underwriting shares, तो वो पार्ट आया। तो ये सारा पार्ट इसमें कवर दे रखा है। इसी तरीके से देखिए interest on employees contribution from URPF unrecognised provident fund, तो इसको मैंने कहीं ना कहीं कवर किया हुआ है उन हेड्स में। फैमिली पेंशन भी मैंने सैलरी में बताई हुई है, तो यहाँ पे बस पॉइंट दे रखे हैं, तो उनको आप, आपको याद करने हैं क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में आ जाते हैं। Family pension received by family of deceased person, person की डेथ हो गई, उसके फैमिली मेम्बर्स को या फैमिली को क्या है फैमिली पेंशन जो मिली है। Interest received on compensation for compulsory acquisition by government of India, ये तो जब मैंने आपको पिछले वीडियो में या उससे पहले के वीडियो में आपको ये कंपलसरी एक्विशन जब बताया था उसके साथ बता दिया था, ठीक है। तो ये बोला जो कंपनसेशन मिला है उसमें लेट हुई तो गवर्नमेंट ने उस पर जो इंटरेस्ट दिया, गवर्नमेंट ने जो क्या करा इंटरेस्ट दिया, वो income from other source में। कंपनसेशन और any other payment received in connection with termination of his employment और the modification of terms and condition of employment, section 56 subsection 2 11। इस तरीके से देखिए बहुत सारे पॉइंट है, तो आपको बस ये देखने पड़ेंगे। और याद रखना कि जो चार हेड में नहीं आ रहे, वैसे सोचिए दिमाग लगा के, तो वो किसमें आएगा, income from other source में आएगा। अब देखिए इसमें क्या बोल दिया कि अगर वो पीजीबीपी में टैक्सेबल नहीं है तो income from other source में टैक्सेबल हो जाएगी। ये सारी इनकम दे रखी है, कह रहा है following incomes are taxable under head income from other source if not taxable under head PGBP, ठीक है। अब एक एक करके देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, interest on securities and interest on bank deposits और deposits with companies, discuss later. जैसे मैं नॉर्मल खुद की बात करूँ, अगर मैंने क्या कर दिया, बैंक में डिपॉजिट कर दिया, एफ डी एफ डी करा दी, उस पर जो इंटरेस्ट का पार्ट मिला, तो आपको पता है कि एक लिमिट के बाद, यानी एक लिमिट जैसे पहले टेन थाउजेंड की थी, अब अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से फोर्टी थाउजेंड हो गई है। जब डिस्कस लेटर लिखा हुआ है तो मैं जब आपको बाद में बताऊंगा या अगली वीडियो में पार्ट कवर होगा तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या अमेंडमेंट हुए, क्या चेंज हुए। तो मेरे अकॉर्डिंग अब फोर्टी थाउजेंड तक की एग्जम्पशन है, उसके बाद जनरली आपको पता है कि टी डी एस का पार्ट कटता है। तो ये बोल रहा है कि income from other source में वो टैक्सेबल हो जाएगा, वैसे सिक्योरिटीज़ पे जो इंटरेस्ट है, ठीक है। Employee contribution to provident fund या सुपर एनुएशन फंड या एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस के अकॉर्डिंग जो भी फंड बना हुआ है, इसमें अगर एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन करता है और एम्प्लॉयर को मिलता है, अब एम्प्लॉयर क्या करेगा, उसको एक ड्यू डेट के अकॉर्डिंग अंदर जमा कराएगा, जो कि या तो ट्वेंटी वन डेज़ की होती है या फिफ्टीन डेज़ की होती है। आपने बोला सर ये आपने कब बताया, ये मैंने आपको बताया था पीजीबीपी में, चलो अभी आपको दिखाई दूंगा। तो ये बोल रहा है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन टू पीएफ और superannuation fund etcetera received by employer if not remitted before due date. तो ड्यू डेट से पहले जमा करानी पड़ती है, तब एम्प्लॉयर को डिडक्शन के फॉर्म में अलाउ हो जाती है, ये आपको पता है। लेकिन अगर एम्प्लॉयर ने ड्यू डेट यानी जो इक्कीस दिन या पंद्रह दिन के अंदर जमा नहीं कराया तो वो टैक्सेबल हो जाएगा इनकम के फॉर्म में। तो आप देख सकते हो, एक बार मैंने यहाँ बताया था, देखिए मैं आ गया यहाँ पे, यानी ये अपनी पीजीबीपी की सेकंड पीडीएफ थी जिसमें बताया था कि employees contribution toward staff welfare scheme. तो कोई भी सम अगर एम्प्लॉयर को मिलता है एम्प्लॉय से, किसके फॉर्म में, ये पीएफ सुपर एनुएशन फंड के फॉर्म में या एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस के किसी फंड के फॉर्म में या एम्प्लॉय के किसी वेलफेयर के फॉर्म में, किसी फंड के फॉर्म में होता है, तो उस केस में क्या होता है, वो बोल रहा है कि एम्प्लॉयर की इनकम हो जाता है, लेकिन अगर एम्प्लॉयर क्या करता है उस रेलिवेंट फंड में ड्यू डेट से पहले, ड्यू डेट को या ड्यू डेट से पहले जमा करा देता है तो एम्प्लॉयर को डिडक्शन मिल जाती है। क्या मिल जाती है? डिडक्शन मिल जाती है। जनरली क्या बोल रहा है, अगले महीने के 21 दिन में जमा करानी होती है, या एक कोई दूसरा फंड है जो कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है। अच्छा, ये एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस का फंड है और ये एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड का है, तो उसमें बोल रहा है कि अगले महीने की 15 दिन के अंदर आपको जमा कराना पड़ता है। तो उस वक्त मैंने बताया था, जनरली आपको ध्यान होगा, भूल गए होंगे तो देख लेना, ठीक। तो टैक्स पॉइंट में क्या बोल रहा है कि अगर ड्यू डेट या उसके अंदर जमा करा दिया जाता है तो नो ट्रीटमेंट, लेकिन अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय का जो भी कॉन्ट्रीब्यूशन है वो ड्यू डेट या उसके अंदर जमा नहीं कराया तो वो टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अब इसी तरीके से यहाँ पे भी यही बोल रखा है, तो अगर वो टैक्सेबल पीजीबीपी में नहीं है तब जाके यहाँ पे टैक्सेबल होगा, ठीक है। Income from letting out on hire plant machinery furniture, तो प्लांट मशीनरी फर्नीचर अगर आपने किराए पे दिए हैं, उसी तरीके से बोल दिया इनकम फ्रॉम लेटिंग आउट क्या बोल रहा है, when letting of building is inseparable from letting of plant and machinery oblique furniture. आपको पता है कि प्लांट एंड मशीनरी फर्नीचर एक बिल्डिंग में हो गया, आपने बिल्डिंग को भी किराए पे दी और बिल्डिंग का किराया और प्लांट एंड मशीनरी फर्नीचर का किराया अलग अलग नहीं किया जा सकता, अलग अलग कंप्यूट नहीं किया जा सकता, तो उस केस में जो भी टोटल रेंट होगा जो भी आपको मिला वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्सेबल होगा, ठीक है। इस तरीके से बोल रखा है। फिर आपको बोल दिया sum received from keyman insurance policy including bonus if received by any person other than employer and employee. आपको पता है कि एम्प्लॉयर को मिलता है तो वो पीजीबीपी में आ जाता है, एम्प्लॉय को जो मिलता है वो profit in lieu of salary का पार्ट बनता है। लेकिन बोल रहा है कि अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशनशिप नहीं है और अगर आपको क्या है कीमैन इंश्योरेंस पॉलिसी का अमाउंट मिला और साथ में बोनस भी मिला तो वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में जाएगा। Insurance commission income from other source, income from royalty income from other source, इस तरीके से बोल रखा है। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है डिविडेंड सेक्शन 56(2)(1। और हाँ ये याद रखना जो मैंने आपको ये ऊपर पॉइंट बताए हैं, कब बताएं कि अगर वो पीजीबीपी में टैक्सेबल नहीं होते हैं तो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में जाएंगे। तो नॉर्मली जब आपको कुछ नहीं दे रखा होता और बैंक डिपॉजिट दे रखा होता है, उसका इंटरेस्ट होता है, तो हम क्या मान के चलते हैं कि यार पीजीबीपी नहीं होगा, normal income from other source में चला जाएगा। तो हमें क्या है उस पर्टिकुलर सिचुएशन पे डिपेंड होना होता है। अब इसी तरीके से आपको दे रखा है डिविडेंड सेक्शन 56(2.1, इसमें क्या बोल रहा है, चाहे आपने स्टॉक इन ट्रेड के फॉर्म में रखे हो शेयर्स या चाहे आपने इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में शेयर्स रखे हो, अगर उस पर आपको डिविडेंड मिलता है तो हमेशा टैक्सेबल होगा इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में। इंडियन कंपनी यानी डोमेस्टिक कंपनी से अगर डिविडेंड मिलता है तो वो एग्जेम्प्ट होता है शेयर होल्डर के हैंड में, सब्जेक्ट टू 115 BBDA, जो कि मैंने बताया कि शायद आज की वीडियो में ही कवर हो जाएगा कि अगर 10 लाख तक का डिविडेंड है तो एग्जेम्प्ट, उससे ऊपर का जैसे 15 लाख है तो 5 लाख पे 10% टैक्सेबल हो जाएगा।
ट्वेल्व लाख है तो दो लाख पे दस परसेंट हो जाएगा, थर्टीन लाख है थ्री लाख पे टेन परसेंट हो जाएगा। तो जनरली इस सेक्शन में यही बोल रखा है, ठीक है। तो इंडियन कंपनी से जो डिविडेंड मिलता है वो दस लाख तक का एग्जाम्प्ट है, उससे ऊपर का जो भी एक्सेस पार्ट है वो एक्सेस डिविडेंड टैक्सेबल होता है। कह रहा है year of taxability of dividend section eight, nature of dividend normal dividend है, डिक्लेरेशन वाले ईयर में टैक्सेबल होगा। लेकिन डीम्ड डिविडेंड जो है year of distribution oblique payment ये बोल रहा है। इंटरिम डिविडेंड क्या होता है, जो दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में कंपनी अपने आप दे देती है, कंपनी पहले कोई इंटीमेशन नहीं देती एक तरीके से, ये मान के चलिए, या प्रपोज नहीं करती है तो ये बीच में ही दे देती है। Year in which dividend is unconditionally made available to share holder, तो कंपनी खुश हो गई, कंपनी का प्रॉफिट अच्छा हो गया, तो कंपनी ने दो एनुअल जनरल मीटिंग के बीच में जो डिविडेंड दे दिया वो इंटरिम डिविडेंड हो गया। तो कंपनी इसमें कोई कंडीशन नहीं बताती है, अनकंडीशनली डिविडेंड क्या करती है, शेयर होल्डर को दे देती है, ठीक। तो बोल रहा है जिस ईयर में दिया है उस ईयर में वो टैक्सेबल हो जाएगा। अब देखो क्या बोल रहा है, method of accounting employed by the assessee is irrelevant in case of taxability of dividend since section eight specifically give the basis of charge of dividend income. तो उस केस में डिविडेंड से रिलेटेड अलग अलग सेपरेट ईयर का टैक्सेबिलिटी का पार्ट दे रखा है, तो उस केस में मेथड ऑफ अकाउंटिंग को देखने की जरूरत नहीं है। Dividend declared by Indian company outside India, देखिए क्या क्या हो रहा है, इंडियन कंपनी दे रही है इंडिया के बाहर, लेकिन वो क्या माना जाएगा, deem to be accrue arise in India, उस केस में वो एग्जेम्प्ट ही होता है। कहाँ तक, टेन लाख तक का शेयर होल्डर को मिला वो एग्जेम्प्ट है। अब देखिए एग्जेम्प्ट क्यों है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि वन फिफ्टीन ओ के अकॉर्डिंग कंपनी ने उस पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दिया होगा। इंडियन कंपनी क्या करती है, जब भी डिविडेंड देती है तो उस पर क्या करती है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देती है, तो शेयर होल्डर के हाथ में वो एग्जेम्प्ट होता है, बस ये याद रख लीजिए। तो देखिए यहाँ पे ये बोल रहा है types of dividend and taxability for share holders. देखिए मैंने यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट में ही कवर किए हैं, ज़्यादा डिटेल में कवर नहीं करे, क्योंकि फिर नहीं तो income from other source बहुत बड़ा बन जाता है, तो वो जैसे मैं तीन वीडियो बोल रहा हूँ वो छः वीडियो में कवर होता, तो इसलिए मैंने क्या इसको शॉर्ट शॉर्ट में ही कवर कर लिया। जैसे देखिए क्या बोला, dividend by Indian company exempt under section ten thirty four, क्योंकि आपको बताया कि मैं शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है, तभी क्या बोल रहा है subject to section one fifteen B B D A, जो मैंने बताया टेन लाख से ऊपर जो भी डिविडेंड है उस पर दस परसेंट टैक्स लगेगा शेयर होल्डर के हाथ में, तो दस लाख तक का तो डिविडेंड एग्जेम्प्ट है, तभी नॉर्मल हम क्या बोलते हैं एग्जेम्प्ट है, subject to section one fifteen B B D A. फिर देखिए क्या बोल रहा है, ऐसा क्यों, क्योंकि कंपनी ने उस पर D D T dividend distribution tax pay कर दिया होगा अंडर सेक्शन वन फिफ्टीन हो। मैंने क्या बताया था, कंपनी जब डिविडेंड डिक्लेयर करती है इंडियन कंपनी तो उस पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देती है, इसलिए शेयर होल्डर को देने की जरूरत नहीं है। लेकिन शेयर होल्डर कब देगा, ठीक है, कब एक्सेप्शन है, जब दस लाख से ऊपर का उसका डिविडेंड बन जाता है, जैसे बारह बना तो दो लाख पे वो दस परसेंट देगा, जो कि इस सेक्शन में बोल रखा है, ठीक है। Dividend by foreign company taxable है, अगर फॉरेन कंपनी डिविडेंड देती है तो टैक्सेबल है, किसके किसके हाथ में, रेसिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेसिडेंट के हाथ में। और बोल रहा है any one if received in India, चाहे वो नॉन रेसिडेंट है उसको इंडिया में मिला, चाहे वो resident but not ordinary resident है, अगर इंडिया में मिला है, ठीक है, फॉरेन कंपनी से डिविडेंड मिला है और इंडिया में मिला है तो वो टैक्सेबल होगा, ठीक है। तो एक तो रेसिडेंट एंड ऑर्डिनरी रेसिडेंट के लिए, यानी ऑर्डिनरी रेसिडेंट बोल सकते हो, और जो नॉट ऑर्डिनरी रेसिडेंट है या नॉन रेसिडेंट है उसके लिए कब होगा टैक्सेबल, जब वो इंडिया में मिला है।
Any one if received in India. Dividend by mutual fund और यूटीआई एग्जेम्प्ट है। यूटीआई जानते हो, यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, तो उसका जो डिविडेंड मिल रहा है म्यूचुअल फंड से जो डिविडेंड मिल रहा है वो एग्जेम्प्ट है under section 10 sub section 35। Deemed dividend जो कि पॉइंट क्या है, ए से लेकर डी, मैंने बताया था ना ए से ई है, तो देखो ए से लेकर डी क्या बोल रहा है, company shall pay dividend distribution tax under section 115 O and thus exempt in the hands of share holder. तो देखिए जैसे आप नॉर्मल डिविडेंड बोल रहे हो वैसे डीम्ड डिविडेंड है, उसमें भी क्या हो रहा है, यही कंडीशन लग रही है, जिसमें क्या हो गया, कंपनी ने अगर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स पे कर दिया है तो उस केस में वो शेयर, शेयर होल्डर के हैंड में क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा, जो कि जनरली कंपनी पे करेगी ही करेगी, तो वो शेयर होल्डर के हैंड में एग्जेम्प्ट होगा ही होगा। इसमें भी जनरली ये, ये बोल रहा है 31 मार्च 18 तक जो ये ई पॉइंट का था ये टैक्सेबल होता था शेयर होल्डर के हैंड में, मतलब income from other source में शेयर होल्डर के हैंड में टैक्सेबल होता था, लेकिन 1 अप्रैल 18 से ये शेयर होल्डर के लिए एग्जेम्प्ट हो गया, क्योंकि कंपनी इस पे अब डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे रही है एट द रेट 30%। इस पर्टिकुलर ई पॉइंट में कंपनी क्या कर रही है, 30% के अकॉर्डिंग डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स दे रही है, इसलिए वो शेयर होल्डर के लिए एग्जेम्प्ट है। तो ये याद रख लेना। अब देखिए पॉइंट है आपका डीम्ड डिविडेंड से रिलेटेड, जिसमें A point, B point, C point, D point, E point ये आएंगे। तो यहाँ पे बोल रहा है these payment are not dividend in reality but for the purpose of income tax they are deemed as dividend so as to check tax avoidance. तो जनरली जो डिविडेंड दिया जाता है, जितना कंपनी के पास एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट होगा, जनरल रिजर्व का पार्ट, पीएनएल का पार्ट, आगे मैंने एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में क्या क्या आएगा वो भी कवर कर रखा है। तो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में जो भी पार्ट होगा उतनी हद तक कंपनी क्या करेगी, शेयर होल्डर को जो भी अमाउंट देगी तो वो जनरली डिविडेंड कहलाएगा। जरूरी नहीं कि वो डिविडेंड, डिविडेंड के फॉर्म में दिया गया है, लेकिन वो डिविडेंड कहलाता है। तो यहाँ पे यही बोल रहा है फॉलोइंग पेमेंट और distribution by the company to shareholder are treated as dividend to the extent of accumulated profits of the company. Company के जो भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है उस हद तक वो क्या कहलाएगा, एक तरीके से डीम्ड डिविडेंड कहलाएगा। तो पहले हम देखते हैं 222 उसका पॉइंट ए, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है, distribution of accumulated profit by the company to its shareholder resulting into release of company's assets, यानी कंपनी की एसेट उससे क्या हो रही है, रिलीज हो रही है। There should be distribution from accumulated profit of the company whether capitalise और not and not from capital. ये बोल रहा है कि एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में से डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, चाहे वो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट कैपिटलाइज हो चाहे नहीं हो, और याद रखना शेयर कैपिटल में से नहीं दिया जाना चाहिए, बोल रहा है नॉट फ्रॉम कैपिटल, तो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में से दे रहे हो। Such distribution must result in release of company's asset. इसके थ्रू क्या होगा, कंपनी की क्या होगी, एसेट रिलीज होगी, चाहे तो वो कैश में हो चाहे वो काइंड में, ये दो चीज़ें होनी चाहिए। पर देखिए क्या बोला, note in case of issue of bonus share to equity shareholder, तो जनरली ये डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाता क्योंकि इसमें प्रॉफिट का क्या होता है, कैपिटलाइजेशन होता है। तो बोला no asset are release since it is a capitalisation profit and thus it is not deemed as dividend. तो याद रखना जब भी इक्विटी शेयर होल्डर को बोनस शेयर दिए जा रहे हैं तो वो डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाता, लेकिन इसके अलावा जैसे कैश काइंड में आपकी जो भी एसेट्स जा रही है और आपको पता है कि वो किसमें से यूज हो रहा है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में से हो रहा है, तो वो डीम्ड डिविडेंड का पार्ट माना जाएगा। जैसे एग्जांपल के फॉर्म में क्या बोल रहा है, एक एबीसी लिमिटेड है, उसकी शेयर कैपिटल 35 लाख है, जनरल लेजर है 25 लाख, और उसने क्या करा, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया शेयर होल्डर को। एक शेयर होल्डर है मिस्टर एक्स, उसने 27,000 डिविडेंड रिसीव करा। अब ये बताइए कि उसका कितना डीम्ड डिविडेंड है। तो हमें पता है कि शेयर होल्डर एक्स की हमें शेयर होल्डिंग पता होनी चाहिए, तो उसकी होल्डिंग कितनी है, 2% ऑफ द शेयर। आप देखिए 35 लाख रुपीज़ के शेयर्स में से वो 2% होल्ड करके बैठा है, तो हम ये भी तो बोल सकते हैं कि टोटल फर्म का जो एक्यूमुलेट प्रॉफिट था वो 25 लाख का था, तो उसमें से उसको कितना मिलेगा, 2%, यही मान के चलिए। तो 25 लाख का 2% मतलब 50,000 तक का अगर डिस्ट्रीब्यूट, क्योंकि क्या बोल रहा है एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट तक का जितना डिस्ट्रीब्यूट किया वो डीम्ड डिविडेंड माना जाता है। In this case entire amount of rupees 27,000, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूट ही सिर्फ 27 किया जो कि 50,000 के अंदर ही आ रहा है। ठीक है, हम ये बोल सकते हैं कि जनरली जो टोटल है उसमें से एक्स का हिस्सा कितना है, जितनी उसकी होल्डिंग है, तो आप देख सकते हो 25 लाख का 2% 50,000 है। तो इस केस में देखिए ये बोल रहा है in this case entire amount of rupees 27,000 received by him shall be considered to be dividend, क्योंकि वो 50 के अंदर आ रहा है तो वो डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। अब देखिए क्या बोल रहा है अगले पॉइंट में, distribution of accumulated profit by company in form of debentures और डेबेंचर स्टॉक और bonus share to preference share holder. अभी जो हम बोनस शेयर बोल रहे थे वो ऊपर किसके लिए थे, bonus share to equity share holder था। ठीक है, तो उसे कैपिटलाइजेशन ऑफ प्रॉफिट बोला जाता है और उसे डीम्ड डिविडेंड नहीं बोला जाता। लेकिन अगर bonus share preference share holder को दिया जा रहा है तो तब उस केस में उनके लिए वो डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। किन के लिए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए। तो यहाँ पे देखिए बोल रहा है any distribution by company of bonus debentures या डेबेंचर स्टॉक, जैसे बोनस शेयर देती है वैसे बोनस के फॉर्म में डेबेंचर्स दे रही है, डेबेंचर स्टॉक दे रही है किसी भी शेयर होल्डर को, बोनस शेयर दे रही है प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, याद रखना यहाँ पे किसी भी शेयर होल्डर को, चाहे इक्विटी हो चाहे प्रेफरेंस शेयर होल्डर हो, उनको डिबेंचर दिए जा रहे हैं या प्रेफरेंस शेयर होल्डर को शेयर दिए जा रहे हैं। No dividend if given to equity share holder, याद रखना क्योंकि bonus share equity share holder को दिया जाता है तो वो डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाता, लेकिन प्रेफरेंस शेयर होल्डर को दिया जाता है तो वो deemed dividend preference share holder के हैंड में हो जाएगा। कह रहा है taxable amount, bonus share oblique debenture, fair market value is taxable in the hands of share holder. Fair market value किसके हैंड में टैक्सेबल होगी, शेयर होल्डर के हैंड में हो जाएगी। Fair market value is taxable in hands of share holder, ऐसे बोल रखा है, तो चाहे बोनस शेयर हो चाहे डिबेंचर हो। अब देखो नोट में क्या बोल रहा है, in this clause release of asset is not necessary. इसमें एसेट्स का रिलीज होना यानी कैश में काइंड में जरूरी नहीं है। जैसे बोल रहा है mister X is holding 100 preference share in ABC limited, company has issued him 100 bonus shares having market value rupees 1200। आप देख सकते हो प्रेफरेंस शेयर का होल्डर है तो उसको बोनस शेयर मिल सकते हैं जो कि डीम्ड डिविडेंड का पार्ट होंगे। तो कंपनी ने क्या करा, उसे 100 बोनस शेयर दे दिए जिसकी मार्केट वैल्यू कितनी है 1200। It will be deemed as dividend to the extent of accumulated profit. जितना एक्सटेंट ऑफ एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट का पार्ट एक्स के लिए है उतना क्या कहलाएगा, एक्स के लिए डीम्ड डिविडेंड कहलाएगा। जैसे ऊपर मैंने बताया था ना आपको कि पचास हज़ार तक का पार्ट एक्स के लिए था, तो आपको पता है कि उसको जो डिविडेंड दिया वो ट्वेंटी सेवन मिला, तो पूरा का पूरा डीम्ड डिविडेंड है। अगर फिफ्टी टू मिलता, फिफ्टी फाइव मिलता, तो सिर्फ फिफ्टी तक का ही पार्ट डीम्ड डिविडेंड माना जाता, क्योंकि उसकी होल्डिंग कितनी है, सिर्फ ट्वेंटी फाइव लाख में टू परसेंट की है। रिजर्व के फॉर्म में बोल रहा हूँ, वैसे तो उसके पास थर्टी फाइव लाख रुपीज़ के शेयर कंपनी के थे, उसमें टू परसेंट हिस्सा था, लेकिन रिजर्व में कितना था, फिफ्टी थाउजेंड का था। तो आपको देखना है कि एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट की हद तक एक तरीके से अलाउ हो जाएगा, क्योंकि उसी शेयर होल्डर को नहीं मिल रहे हैं, बाकी सारे शेयर होल्डर को भी मिल रहे हैं। जैसे मेरे पास टेन परसेंट है, किसी के पास फाइव परसेंट है, तो उस होल्डिंग के अकॉर्डिंग जनरली मिल जाएगा। अब देखिए सी पॉइंट में क्या बोल रहा है, distribution of accumulated profit at the time of liquidation. तो देखिए इसमें भी तो यही बोल रहा है कि अगर शेयर होल्डर को कंपनी द्वारा लिक्विडेशन पर, तो लिक्विडेशन से जस्ट पहले, इमीडिएटली बिफोर इट्स लिक्विडेशन ऐसे बोल रहा है, तो लिक्विडेशन से जस्ट पहले जो भी एसेट दे दी जाती है तो वो क्या मानी जाएगी, डीम्ड एज डिविडेंड मानी जाएगी, यानी डीम्ड डिविडेंड मानी जाएगी to the extent of accumulated profit. तो हर पॉइंट में ही बोल रहा है कि एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट तक का, तो बोल रहा है any distribution by company on liquidation shall be deemed as dividend to the extent of accumulated profit, चाहे वो कैपिटलाइज किया गया चाहे नहीं किया गया, इमीडिएटली बिफोर इट्स लिक्विडेशन बोल दिया ना। इसका मतलब क्या हुआ, लिक्विडेशन के बाद जो प्रॉफिट है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है तो उसे बोला जाएगा रीपेमेंट टुवर्ड्स कैपिटल। क्यों? क्योंकि शेयर होल्डर के पास होल्डिंग है, एक तरीके से हम बोलते हैं कि कंपनी के पास जो शेयर कैपिटल है वो शेयर होल्डर्स यानी मेंबर्स ने तो लगाई हुई है। तो ये बोला है distribution made out of profits after liquidation, liquidation के बाद के जो प्रॉफिट है वो अगर डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तो रीपेमेंट टुवर्ड्स कैपिटल कहलाएगा, वो डीम्ड डिविडेंड नहीं कहलाएगा। तो लिक्विडेशन से पहले जो डिस्ट्रीब्यूट किया है वो डीम्ड डिविडेंड का पार्ट कहलाएगा। कहाँ तक? एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट तक। फिर देखो क्या बोल रहा है, distribution on reduction of share capital by the company. Company ने क्या कर दिया, शेयर कैपिटल का पार्ट रिड्यूस कर दिया, जितना रिड्यूस करा वो डीम्ड डिविडेंड का पार्ट कहलाएगा अगर वो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट के एक्सटेंट में दिया जा रहा है। यहाँ पे ये बोल रहा है any distribution by company on reduction of its share capital to the extent of accumulated profit whether capitalise or not is deemed as dividend. Example के फॉर्म में आपको समझ में आ जाएगा। कह रहा है mister X is holding one thousand shares of ABC limited of rupees ten each and company has reduce its share capital and and has refunded rupees five per share to the share holder. अच्छा, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि कंपनी की जो शेयर कैपिटल थी उसकी फेस वैल्यू टेन रुपीज़ थी, कंपनी ने क्या कर दिया, उसको रिड्यूस कर दिया और पाँच रुपये रिफंड कर दिया शेयर होल्डर को। Amount so received by share holder shall be considered to be deemed dividend, लेकिन कितना, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट तक के एक्सटेंट का, उससे ज़्यादा नहीं माना जाएगा। ठीक है, शेयर होल्डर के हैंड में डीम्ड डिविडेंड माना जा रहा है। अब देखिए बोल रहा है distribution of accumulated profit by way of loan और एडवांस, ये भी जनरली माना जाएगा। तो यहाँ पे क्या बोल रखा है, देखिए इसमें बोल रहा है any payment by closely held company. ये जनरली क्या होती है, हम बोल सकते हैं प्राइवेट कंपनी, ऐसे बोलते हैं जिसमें पब्लिक सब्सटेंशियली इंटरेस्टेड नहीं हो, ठीक है। कंपनी जिसमें पब्लिक सब्सटेंशियली इंटरेस्टेड नहीं हो उसे क्या बोलेंगे, क्लोजली हेल्ड कंपनी। आप जनरली बोल दीजिएगा शॉर्ट में प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो भी है, यानी प्राइवेट लिमिटेड जो भी कंपनी है, अगर वो क्या करती है एडवांस या लोन के फॉर्म में शेयर होल्डर को देती है। अब शेयर होल्डर कौन से हो गए, जो कि एटलीस्ट 10% इक्विटी शेयर कंपनी के होल्ड करके बैठे हैं। एटलीस्ट का मतलब क्या हो गया, 10% और मोर, 10% या उससे ज़्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है any payment by closely held company by way of advance oblique loan to share holder beneficially holding at least 10% equity share in the company. याद रखना कंपनी का काम कोई एडवांस या लोन देने का नहीं है। यहाँ पे कंपनी का काम कोई एडवांस या लोन, यानी कोई ये लोन फाइनेंस, लोन कंपनी या फाइनेंसिंग कंपनी नहीं है। ये तो जनरली क्या है, शेयर होल्डर को रिक्वायरमेंट थी तो क्या कर दिया कंपनी ने एडवांस या लोन दे दिया। ऐसे शेयर होल्डर को दिया है जिसके पास 10% या उससे ज़्यादा इक्विटी शेयर है कंपनी के। या बोल रहा है साथ में any person on behalf of such share holder, in share holder के बिहाफ पे कोई पर्सन हो गया या उसके बेनिफिट के लिए, जिसे हम बोलते हैं बेनिफिशियरी शेयर होल्डर, एक तरीके से ऐसे बोल सकते हैं। थर्ड, एनी कंसर्न, कोई कंसर्न यानी कोई फर्म हो गई in which such share holder है सब्सटेंशियल इंटरेस्ट, यानी कोई कंपनी हो गई जिसमें इस शेयर होल्डर का सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है। सब्सटेंशियल इंटरेस्ट का मतलब क्या हुआ, holding at least 20% share. इसका मतलब ये हो गया कि अगर एक एक्स लिमिटेड है, एक्स प्राइवेट लिमिटेड है, उसने बोल दिया कि उसने किसको लोन दे दिया, एक जेड लिमिटेड, यानी किसी भी कंसर्न की बात कर रहा है ना, तो जेड लिमिटेड को एडवांस दिया जिसमें से एक शेयर होल्डर है जिसके पास क्या है, क्योंकि सच शेयर होल्डर की बात कर रहा है तो उस शेयर होल्डर के पास एटलीस्ट कितने हैं, 20% शेयर है, तब जाके तो सब्सटेंशियल इंटरेस्ट की बात कर रहा है। फोर्थ में बोल रहा है any concern in which such share holder is member और पार्टनर, जो वो शेयर होल्डर है जिसके पास एटलीस्ट 10% एक्स प्राइवेट लिमिटेड के शेयर हैं एटलीस्ट, तो वो उस दूसरी फर्म में जिसको लोन दिया गया उसमें वो मेंबर या पार्टनर है। Any concern in which such share holder is member और पार्टनर। देखिए अब मैंने एग्जाम्पल के फॉर्म में जैसे बोला कि एक्स प्राइवेट लिमिटेड है, एक्स प्राइवेट लिमिटेड ने क्या करा, लोन या एडवांस दिया जेड लिमिटेड को, और जो शेयर होल्डर है उसके पास एक्स के भी शेयर है। जनरली शेयर कितने होंगे, एटलीस्ट 10% इक्विटी शेयर होंगे। इसके अलावा जेड लिमिटेड में जो उसके शेयर हैं वो कितने होने चाहिए, एटलीस्ट 20% होने चाहिए, यानी वो सब्सटेंशियल इंटरेस्ट इस जेड लिमिटेड में रखता है। तो अगर एक्स इसे लोन देगा, एक्स अगर इसे लोन देगा तो उस केस में जनरली क्या बोल दिया, जो भी अमाउंट है वो डीम्ड डिविडेंड का पार्ट माना जाएगा शेयर होल्डर के लिए, ऐसे, या उस कंसर्न के लिए, ऐसे बोल दिया। तो यहाँ पे भी ये बोल रहा है any concern in which such share holder is member या पार्टनर, यानी वो जेड लिमिटेड की जगह कोई जेड फर्म भी हो सकती है, जेड ट्रेडर्स भी हो सकता है जिसमें आप मेंबर या पार्टनर हो।
ऐसे बोल रहा है। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है A B C private limited एक क्लोजली हेल्ड कंपनी है, general reserve of rupees seven lakh and current profit of two lakh. तो आप देख सकते हो कि टोटल एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट नाइन लाख का है। Company has given a loan of rupees three lakh to one such share holder mister X. अब देखिए कंपनी ने क्या करा, कंपनी एक प्राइवेट लिमिटेड है, उसके पास दस लाख के नौ लाख के क्या एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, उसमें से उसने क्या कर दिया, अब एक तरीके से तीन लाख का लोन दिया है एक्स को। In this case it will be considered to be dividend in the hand of mister X. तो जो पूरा तीन लाख का पार्ट है, क्योंकि आपको पता है कि एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट तक का, तो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट तो नौ लाख है, बहुत सारा है, तो जो तीन लाख का लोन है वो एक्स के लिए डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। However if loan given by the company ten lakh, लेकिन अगर लोन कंपनी ने उसे दस लाख का दिया होता तो अमाउंट ऑफ डिविडेंड कितना होता, नौ लाख तक का ही होता। Amount of dividend shall be rupees nine lakh. ठीक है, तो जितना आपके पास एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है उतना डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा। अगर कंपनी क्या कर रही है, दूसरे जो शेयर होल्डर है उसको क्या दे रही है, लोन दे रही है, ठीक, या शेयर होल्डर जिस भी कंपनी में या शेयर होल्डर का जिस भी कंपनी में सब्सटेंशियल इंटरेस्ट है उस कंपनी को जनरली क्या कर रही है, लोन दे रही है, तो उस केस में भी क्या हो जाएगा, वो डीम्ड डिविडेंड के फॉर्म में टैक्सेबल हो जाएगा। एक्सेप्शन में क्या बोल रखा है, money lending in substantial business of the company. इसका मतलब अगर उस कंपनी का काम ही क्या है, लोन देने का, लोन लेने का, तो वो तो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है, उस केस में डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाएगा। फिर आपको बोल रहा है सेट ऑफ ऑफ डिविडेंड। देखिए इसमें जनरली क्या बोल रहा है कि जैसे अगर आपने ऊपर एग्जांपल देखा उसमें आपको पता है कि तीन लाख का जो लोन था वो डीम्ड डिविडेंड माना गया, कितने का, थ्री लाख का, ठीक। आपको पता है कि किसके हैंड में, जो मिस्टर एक्स या जो भी पर्सन है उसके हैंड में जिसने भी लोन लिया उसके लिए डीम्ड डिविडेंड माना गया। अब कंपनी ने क्या करा, डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया, मान के चलिए रियल में ही कंपनी ने क्या कर दिया, डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया उसी उसी ईयर में, और डिविडेंड क्या कर दिया, पेड भी कर दिया। तो मान के चलिए कि उसके हाथ में आया वन एट्टी, तो ये बोल रहा है कि जो तीन लाख का लोन है उसके अगेंस्ट ये वन एट्टी का डिविडेंड एडजस्ट हो जाएगा और बाकी जो वन लाख ट्वेंटी है वो डीम्ड डिविडेंड मान लिया जाएगा, ऐसे बोल रहा है। तो बोल रहा है where any payment has been treated as dividend and subsequently company declares dividend and dividend so paid is adjusted by the company against the previous borrowing. जो तीन लाख का लोन है उसके अगेंस्ट क्या कर दिया, इसको एडजस्ट कर दिया जो भी कंपनी ने डिविडेंड डिक्लेयर किया है। जैसे मान के चलिए उस शेयर होल्डर के पास एक लाख अस्सी हज़ार का डिविडेंड आया रियल में और तीन लाख का लोन उसका डीम्ड डिविडेंड माना गया था, तो इसको एडजस्ट करेंगे, ठीक है। Adjusted amount will not be again treated as dividend, जो भी एडजस्ट किया गया है उसको वापस से डिविडेंड नहीं माना जाएगा और बाकी पार्ट को डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा, ऐसे बोल दिया। अब देखिए बोल रहा है following payment shall not be treated as deemed dividend. अगर कंपनी क्या करती है, payment on buyback of share, अपने शेयर खरीदती है और शेयर होल्डर को पेमेंट करती है। Dividend does not include any distribution of share in the scheme of demerger. Demerger के केस में जो भी डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है शेयर का वो भी नहीं आएगा। Trade advances in the nature of commercial transaction, generally क्या होता है, एक डीलर दूसरे डीलर को क्या कर रहा है, ट्रेड व्यापार से रिलेटेड एडवांस दे रहा है, तो वो भी डीम्ड डिविडेंड नहीं माना जाएगा। इस तरीके से आपको दे दिया।
अब देखिए एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में क्या क्या आएगा, तो ये तो पॉइंट दे रखे हैं, आपको पढ़ने पड़ेंगे। देखिए बोल रहा है it includes all profit up to the date of distribution और लिक्विडेशन। जैसे नॉर्मल जो भी आपको पता है कि पिछले साल से जो पी एन एल का बैलेंस आता जा रहा है वो हो गया, करंट ईयर का प्रॉफिट हो गया वो भी हो गया। कह रहा है कि अगर कंपनी लिक्विडेशन में है तो उस केस में लिक्विडेशन तक के जो भी प्रॉफिट है वो आ जाएंगे। Accumulated profit includes capital profit, ठीक, only for clause A to D and not for clause E. Thus capitalise profit is not considered for section 2 subsection 22 point E. तो बोल रहा है कि ए से लेके डी पॉइंट तक के लिए कैपिटल प्रॉफिट भी इंक्लूड किए जाएंगे एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में। जो बोनस शेयर इशू किए गए हैं तो कैपिटलाइज किया गया है तो वो कैपिटल प्रॉफिट भी आ जाएंगे, लेकिन 22 ई के लिए नहीं आएंगे, उसमें कैपिटलाइज प्रॉफिट को नहीं लिया जाता। फिर बोल रहा है it include tax free income, इसमें टैक्स फ्री इनकम इंक्लूड होती है। However capital receipt are included in accumulated profit only if they are taxable under head capital gain in the hand of recipient company. ये बोल रहा है कि अगर वो रिसिपेंट कंपनी के हैंड में capital gain के फॉर्म में टैक्सेबल है तो वो भी कैपिटल रिसिप्ट जो है वो एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट में आ जाएगी। इसके अलावा जो टैक्स फ्री इनकम है वो भी इंक्लूड हो जाएगी। Does not include provision for tax, oblique dividend, depreciation reserve, provision for outsider, ये बोल दिया। तो इसका मतलब हो गया कि आपका प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन का पार्ट भी इसमें नहीं आएगा, provision for tax, provision for dividend यानी प्रपोज डिविडेंड का पार्ट भी आपका नहीं आएगा। If government और government company has compulsorily acquired the company, अगर गवर्नमेंट या गवर्नमेंट की कंपनी ने कंपलसरी किसी कंपनी को खरीद लिया तो बोल रहा है accumulate profit do not include any profit of the company. जिस कंपनी को खरीदा है उसके एक्यूमुलेट प्रॉफिट नहीं आएंगे। कौन से? Prior to the 3 successive previous year immediately preceding the previous year of compulsory acquisition. जिस ईयर में कंपलसरी एक्वायर किया उससे जस्ट पहले के जो 3 साल है, 3 सक्सेसिव प्रीवियस ईयर है, उससे जस्ट पहले के उनसे रिलेटेड जो प्रॉफिट है वो एक्यूमुलेट प्रॉफिट का पार्ट नहीं बनेगा। ठीक है, यानी जिस साल एक्वायर किया है उससे जस्ट पहले के 1 2 3 ये बोल रहा है, तो उन 3 साल का जो भी प्रॉफिट है वो एक्यूमुलेट का पार्ट नहीं बनेगा। फिर बोल रहा है in case of amalgamated company, तो उस केस में क्या बोल रहा है, accumulate profit of amalgamating company, X company Y company में मिल रही है तो एक्स कंपनी अमालगमेटिंग और वाई कंपनी क्या अमालगमेटेड। तो क्या बोल रहा है, accumulate profit of amalgamating company on the date of amalgamation shall be included in accumulate profit of amalgamated company. तो अमालगमेटेड यानी वाई कंपनी के जो एक्यूमुलेट प्रॉफिट है उसमें एक्स कंपनी के भी इंक्लूड हो जाएंगे। ठीक है, Rahul holding 28% of equity share in a company took a loan of rupees 5 lakh from the same company. अब देखो क्या बोला, राहुल ने होल्ड किया 28% of equity share in a company, took a loan of rupees 5 lakh from the same company. On the date of granting the loan the company had accumulate profit of 4 lakh. The company is engage in some manufacturing activity. आप देख सकते हो अभी बोल रहा है is the amount of loan, पहला केस क्या बोल रहा है, is the amount of loan taxable as deemed dividend in the hands of Rahul if the company is a company in which the public are substantially interested. आपको क्या बताया मैंने, क्लोजली हेल्ड कंपनी जिसमें पब्लिक सब्सटेंशियली इंटरेस्ट नहीं हो, यानी वो प्राइवेट होनी चाहिए। जबकि यहाँ पे क्या बोल दिया, जिसमें पब्लिक सब्सटेंशियली इंटरेस्टेड है तो वो तो पब्लिक कंपनी हो गई। जबकि हम किसकी बात कर रहे थे, प्राइवेट कंपनी के केस में क्या बोल रहे थे कि प्राइवेट कंपनी ने किसी शेयर होल्डर को क्या दिया, लोन या एडवांस के फॉर्म में अमाउंट दिया है, जिसमें उस पर्सन का, उस शेयर होल्डर का क्या है, सब्सटेंशियल इंटरेस्ट होना चाहिए, यानी वो दस परसेंट से ज़्यादा क्या होनी चाहिए, होल्डिंग होनी चाहिए, दस परसेंट या उससे ज़्यादा, टेन परसेंट और मोर। तो आपको पता है कि राहुल की ट्वेंटी एट परसेंट है, पाँच लाख का लोन लोन लिया है, कंपनी के पास उस वक्त एक्यूमुलेट प्रॉफिट चार है, तो चार लाख तक क्या होगा, डीम्ड डिविडेंड होता। लेकिन कब होता, अगर वो कंपनी सब्सटेंशियली इंटरेस्टेड नहीं होती। इसका मतलब अगर वो कंपनी प्राइवेट लिमिटेड होती तो पहले केस में क्या बोलेंगे, डीम्ड डिविडेंड नहीं है। दूसरे में है, क्यों, कह रहा है what would be your answer if the lending company is a private limited company, that is company in which the public are not substantially interested. तो इस केस में हम बोलेंगे पूरी कंडीशन हो रही है, और टेन परसेंट से टेन परसेंट या उससे ज़्यादा का पार्ट भी हो रहा है, लोन भी लिया है, इसके अलावा जो कंपनी है वो क्लोजली हेल्ड है, मतलब प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। तो सॉल्यूशन में देखिए यही बोल रहा है, any payment by a company other than a company in which the public are substantially interested. तो ये बोल रहा है कि इसको छोड़ के अगर किसी कंपनी ने, मतलब प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने कोई अमाउंट दिया है of any sum by way of advance और loan to an equity share holder being a person who is the beneficial owner of shareholding not less than ten percent of the voting power is deemed as dividend under section two subsection twenty two point E. अब देखिए ये जो पूरा पार्ट दे रखा था ये थियोरेटिकल था, इसको मैंने ब्रेक करके ही आपको ये बताए थे। ये देखिए, तो ये ब्रेक करके ही पूरा का पूरा पार्ट है, तो आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तो ये ढंग से देखिए, आपको सिंपल लगेगा, ज़्यादा टिपिकल नहीं है कि जितना लोन दिया है उतना क्या होगा, डीम्ड डिविडेंड का पार्ट हो जाएगा शेयर होल्डर के लिए। लेकिन कब, वो कंपनी प्राइवेट लिमिटेड होनी चाहिए और इसके अलावा आपके पास शेयर होल्डिंग दस परसेंट या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। या आप बोल सकते हैं कि जिस कंपनी में आपके शेयर हैं और उस कंपनी ने अगर लोन लिया है, ठीक है, जिस कंपनी ने लोन दिया वो प्राइवेट लिमिटेड है और जिस कंपनी में आपके शेयर है उस कंपनी ने लोन लिया है तो उसमें आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट ट्वेंटी परसेंट या उससे ज़्यादा होना चाहिए, तब जाके एक तरीके से वो डीम्ड डिविडेंड के फॉर्म में आएगा। तो यहाँ पे यही बोल रहा है कि the provision of section two subsection twenty two E however will not apply where the loan is given by a company in which public are substantially interested. In such a case the loan would not be taxable as deemed dividend in the hand of Rahul. However, if the loan is taken from a private company जिसमें पब्लिक सब्सटेंशियल इंटरेस्टेड नहीं थी, जो कि एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, and not a company where lending of money is substantial, क्योंकि देखिए बोल दिया था कि ये मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसका लोन देने का काम नहीं है, उसका ऑर्डिनरी बिजनेस नहीं है, तो उस केस में जो भी उसने एडवांस दिया है वो शेयर होल्डर के लिए क्या होगा, डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। Then the provision of section two twenty two E would be attracted since Rahul hold more than ten percent, क्योंकि राहुल के पास कितने हैं, ट्वेंटी एट परसेंट है।
ठीक है, तो more than 10% of equity share in the company. The amount chargeable as deemed dividend can not however exceed the accumulated profit. लेकिन एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट ही कितने अपने पास, अपने पास ओनली 4 लाख है, जबकि लोन कितने का लिया है, 5 लाख का, तो 4 लाख ही डीम्ड डिविडेंड माना जाएगा। Therefore, the amount taxable as deemed dividend in the hands of Rahul would be limited to the accumulated profit, that is rupees 4 lakh and not the amount of loan which is rupees 5 lakh, क्योंकि accumulated profit ही 4 है। और आप, आपको जब मैंने पूरा डीम्ड डिविडेंड का सेक्शन बताया तो वो इसी से लिंक बताया, सिंपल सा था। अब देखिए ये सबसे सिंपल सा पार्ट है जिसमें क्या बोल रहा है, tax on dividend received from domestic company. मैंने आपको क्या बताया, डोमेस्टिक कंपनी क्या करती है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स पे कर देती है वन वन फाइव ओ के अगेंस्ट, आपको ये पता है। तो उस केस में शेयर होल्डर को जो भी डिविडेंड मिलता है वो एग्जेम्प्ट होता है, लेकिन कितने तक का, 10 लाख तक का, ठीक है, चाहे एक हो या एक से ज़्यादा हो, टोटल मिला के हम बोलेंगे कितना एग्रीगेट डिविडेंड जो है वो 10 लाख तक का एग्जेम्प्ट है। यानी कहने का मतलब अगर आपके पास एक्स कंपनी के भी शेयर हैं, वाई कंपनी के भी हैं, एक्स ने भी डिविडेंड दिया, वाई कंपनी ने भी डिविडेंड दिया, इस तरीके से टोटल मिला के आपका डिविडेंड कितना बन गया, 15 लाख बन गया। तो इसका मतलब क्या हुआ, 5 लाख, क्योंकि एक्स कंपनी से भी मिला, वाई से भी मिला, और भी कोई कंपनी से उनसे भी डिविडेंड मिला उस साल, तो टोटल मिला के आपका 15 लाख हो गया। तो 10 लाख तक का एग्जाम्प्ट है, बाकी 5 लाख क्या होगा, टैक्सेबल होगा, उस पर टैक्स कितना लगेगा, 10%, तो 5 लाख का 10% 50,000। तो एलिजिबल एसएससी में क्या बोल रहा है, any resident person other than, कोई भी रेसिडेंट पर्सन एलिजिबल है जिसको डिविडेंड मिल रहा है, किसको छोड़ के, डोमेस्टिक कंपनी को छोड़ के, फंड को छोड़ के, या इंस्टीट्यूशन या ट्रस्ट को छोड़ के, या यूनिवर्सिटी को छोड़ के, या कोई भी अदर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को छोड़ के, या किसी हॉस्पिटल को छोड़ के, या मेडिकल इंस्टीट्यूशन को छोड़ के, ट्रस्ट या इंस्टीट्यूशन को छोड़ के कोई भी रेसिडेंट पर्सन हो सकता है। If aggregate dividend received from one or more domestic company in the previous year is greater than rupees 10 lakh, मैंने यही बताया, तो 10 लाख तक का एग्जाम्प्ट है। अब देखिए टैक्सेबल डिविडेंड में क्या बोल रखा है, amount of dividend in excess of rupees 10 lakh. एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको बता दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा, सिंपल सा है। Dividend include dividend referred under section 222 से जो ये पॉइंट दे रखे हैं ए से लेके D, but shall not include dividend under section 2 subsection 22 point E. तो बोल रहा है कि ये इंक्लूड नहीं होगा, लेकिन बाकी सारे डिविडेंड नॉर्मल डिविडेंड के फॉर्म में माने जाएंगे और उसमें 10 लाख तक का पार्ट देखा जाएगा। ए से लेके डी पॉइंट है जो भी डीम डिविडेंड के हैं वो एक तरीके से डिविडेंड में इंक्लूड हो रहे हैं, लेकिन इसमें इंक्लूड नहीं हो रहे 222 ई वाला पॉइंट। तो जब भी 10 लाख की आप इंक 10 लाख का डिविडेंड कैलकुलेट करोगे कि 10 लाख से ऊपर हो रहा है नहीं हो रहा, तो उसमें 222 ई पॉइंट नहीं कवर करोगे। अब देखो रेट ऑफ टैक्स क्या है, 10% है। अगर सरचार्ज है, जैसे एक रेसिडेंट पर्सन का मैं बोल सकता हूँ इनकम 50 लाख से ज़्यादा जा रही है, 1 करोड़ से ज़्यादा जा रही है, तो सरचार्ज का पार्ट आप बोलोगे सर कब बताओगे, जब मैं असेसमेंट ऑफ इंडिविजुअल का पार्ट कवर कराऊंगा तो उसमें सरचार्ज का पार्ट बताऊंगा। तो सरचार्ज भी हो सकता है, लेकिन देखो सरचार्ज तो किस पे डिपेंड करता है, इनकम पे डिपेंड करता है, तो ज़रूरी नहीं है वो हो। तो 10% तो है, उसके साथ हेल्थ एंड एजुकेशन सेस तो होता ही है, जो कि कितना परसेंट होता है आपको पता है, 4% होता है।
Health and education cess, ठीक है। Deduction, no deduction is allowed from dividend income. ये बोल रहा है कि डिडक्शन नहीं मिलेगी, जैसे आपको बताया कि डिडक्शन एटी सी से लेके एटी यू की होती है तो जनरली वो आपको नहीं मिलेगी। रिबेट एटी सेवन ए की वो नहीं मिलेगी, ऐसा बोल रहा है। Step involve in calculation of tax in case of dividend income is greater than 10 lakh. अब स्टेप कुछ भी नहीं है, जो मैंने बताया वही है। तो देखिए क्या बोल रहा है, where the total income include dividend exceeding rupees 10 lakh from domestic company, the income tax payable shall be aggregate of amount of income tax calculated on dividend income exceeding rupees 10 lakh at the rate 10% और amount of income tax on remaining income, total income minus dividend. देखिए नॉर्मल सा लॉजिक है कि आपका जो भी देखो डिविडेंड की इनकम जैसे 15 लाख हुई तो 5 लाख का 10% निकाल लो और टोटल इनकम में से आप वो डिविडेंड जो पूरा का पूरा 15 लाख का है वो लेस कर दो, बाकी इनकम पे जो स्लैब रेट है उसके अकॉर्डिंग टैक्स लग जाएगा। जो भी स्लैब रेट लगती है, जैसे आपको बताया कि 250 तक नील, फिर आपको बताया कि 250 से 5 लाख का पार्ट है 5%, 5 लाख से 10 का पार्ट है 20%, 10 से ऊपर का है 30%। जो मैंने स्लैब रेट बताई है वो असेसमेंट ईयर 2021 के अकॉर्डिंग बताई है, जो कि मैं आपको असेसमेंट वो क्या बोलते हैं असेसमेंट ऑफ इंडिविजुअल वाले चैप्टर में करवाऊंगा। और जो मैंने बताई वो नॉर्मल सिटीजन के लिए बताई है, ना कि सीनियर या सुपर सीनियर के लिए, उनके लिए थोड़ी सी अलग है, वो बाद में आपको समझ में आ जाएगी। इलस्ट्रेशन में क्या बोल रहा है, ए लिमिटेड एक डोमेस्टिक कंपनी है, उसने डिक्लेयर किया डिविडेंड 170 लाख का फॉर प्रीवियस ईयर 18-19। अब देखिए 170 लाख का किया, उसमें मेरी होल्डिंग कितनी है वो क्वेश्चन में बता रखी होगी। तो कह रहा है and distributed on 10 July 19। Mister X holding 10% share in A limited receives dividend of rupees 17 lakh in July 19। तो आप देख सकते हैं 170 लाख है, उसमें से 10% मेरी होल्डिंग है तो मुझे 17 लाख मिले। Mister Y holding 5% share in A limited receive dividend of 8.50 lakh, क्योंकि 5% है तो 170 का 5% देख लेना 8.50, तो इसका तो 10 के अंदर आ रहा है वाई का, तो वाई के लिए क्या है एग्जेम्प्ट है, लेकिन एक्स के लिए नहीं है। एक्स के लिए कितना टैक्सेबल होगा, क्योंकि वो 10 लाख से ज़्यादा हो रहा है, तो 7 लाख का 10% कितना हो गया सेवेंटी के, सेवेंटी थाउजेंड, ये क्या हो गया टैक्सेबल हो गया। तो ये बोला discuss tax implication in the hand of mister X and mister Y for assessment year 2021। तो देखिए ए लिमिटेड ने तो क्या करा, डिविडेंड दिया 170 लाख का, जो कि बोल रहा है declare and distributed in previous year 1921 9020 is subject to dividend distribution tax under section 115 O. तो ये तो मैंने आपको बताया था कि कंपनी को क्या करना पड़ता है, डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स देना पड़ेगा क्योंकि इंडियन कंपनी है, ठीक। उस तरीके से एक्स और वाई के लिए एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन एक्स के लिए क्यों नहीं है, क्योंकि एक्स को जो डिविडेंड मिला वो 17 लाख मिला, जो 10 लाख से ज़्यादा है। तो बोल रहा है dividend received up to rupees 10 lakh would be exempt under section 1034, excess of rupees 7 lakh would be taxable under section 10, sorry taxable at the rate 10% under section 115 BBDA।
Such dividend would not be exempt under section ten subsection thirty four. तो दस तक का एग्जेम्प्ट है, लेकिन सात लाख पे दस परसेंट सत्तर हज़ार और सत्तर हज़ार का चार परसेंट कितना हो गया, हेल्थ एंड एजुकेशन सेस हो गया आपका अट्ठाईस सौ, ट्वेंटी एट हंड्रेड। तो टोटल हो गया सेवेंटी टू एट हंड्रेड। तो ये हो गया टैक्स पेबल। जबकि वाई के हैंड में नहीं होगा क्योंकि आपको पता है कि वो टेन लाख से कम है और वाई को मिल रहा है eight point fifty lakh, eight lakh fifty thousand, तो एग्जाम्प्ट होगा पूरा का पूरा। और देखिए अगर आपका कोई फ्रेंड, रिलेटिव या नोन जिसका N T A NET geography का एग्जाम है जो कि इस बारह नवंबर दो हज़ार बीस को होने वाला है और जिन्हें अपनी स्किल को इंप्रूव करना है, तो उनके लिए Unacademy लेकर आया है T ten test series in geography. ये फ्री टेस्ट सीरीज है जिसमें अभिषेक जी द्वारा आपको डेली बेसिस पे टेन एम सी क्यूज प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। ट्वेंटी थर्ड October से फर्स्ट नवंबर तक ये रनिंग है, तो अभी भी लेट नहीं हुई है, आप एनरोल कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए फ्री टेस्ट सीरीज के साथ साथ आपको एनालिसिस भी प्रोवाइड कराया जा रहा है। डेली बेसिस पे एनालिसिस होगा जिससे आपको अपनी मिस्टेक या एरर का पता चलेगा और आपका जो ड्रीम है NET/JRF उसको आप आराम से अचीव कर पाएंगे। क्योंकि देखिए एग्जाम में जब भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो आप अपने आप को एक कॉन्फिडेंट फील करेंगे। तो इसको जरूर ज्वाइन कीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है क्योंकि ये फ्री है। इसी तरीके से कंप्लीट कोर्स Commerce से रिलेटेड प्रोवाइड किया जा रहा है अल्टीमेट बैच वन में। ट्वेंटी सेकेंड October से ये रनिंग है, तो आप अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर इंडिया के Top Educator आपको Commerce से रिलेटेड जो भी प्रैक्टिस एम सी क्यूज़ हैं, Practice Questions हैं, Time Management Technique का पार्ट है, आप किस तरीके से फास्ट क्वेश्चन सॉल्व करोगे, Tips और Tricks कैसे यूज़ करनी है, वो सारा पार्ट आपको सिखाया जाएगा इंडिया के Top Educator द्वारा। अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, तो उस केस में आपको Referral Code NTANET put करना है, Nta NET, जिस पर आपको क्या होगा, NTANET put करते ही टेन परसेंट डिस्काउंट भी प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इस बैच को, इस Commerce से रिलेटेड बैच को जरूर ज्वाइन कीजिए, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और अगर आपको मेरी वीडियो आज की पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है, और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।